महु के पार्सी गली शेत्र में हुआ बड़ा हाथसा भरबरा कर गिरा एक दो मिंजिला मकान महु शावनी बोर्ट के रवेई के कारण हुआ हाथसा एक साल से लटका कर रखी थी पर्मीशन मालवा मिरर के लिए महु से सचिन काकड़ी की रिपोर्ट यूं तो देश के लगबग हर शावनी शित्र में मकानों के रिपेर के लिए दी जाने वाली पर्मीशन का मामला लगबग एक साही है पर इस मामले में महु केंटोनमेंट बोर्ट का रवेई सबसे खराब रहा है बोर्ट की इसी मनमानी के चलते महु शहर में एक बड़ा हाथसा तब हुआ जब पारसी गली में एक दो मंजिना मकान भरबर आकर गिर गया बस गनिमत यही रही कि कोई जन्हानी नहीं हुई क्योंकि जैसे ही उपरी मंजिल की छट हिलने लगी उस घर में रहने वाले जडिया परिवार के सदस्य जरूरी सामान लेकर बाहर आ गए थे दरसल जडिया परिवार के पास वाला घर मकान नमबर 427 गोपाल जोशी का है जिसे वे जरजर अवस्था के कारण तोड़ कर बनाना चाहते हैं और इसके लिए उन्होंने केंट बोर्ड से सारे दस्तावीच के साथ निरधारिश शुल्क आठ माह पहले ही जमा कर चुके हैं और तब से लेकर अब तक बोर्ड के जिम्मेदार अधिकारियों से स्वयम मिल रहे हैं साथ ही लगातर पत्राचार भी कर रहे हैं पर बोर्ड ने अभी तक उनको पर्मिशन नहीं दी है जिस कारण यह हाथसा हो गया है अपने शेत्र की खबरों से अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाएं